अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मार्च 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मार्च मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मार्च मंथ में क्या हो रहा है, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप मार्च मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें। तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपके नाम के हिसाब से राशि हो, लगन हो, मून साइन हो या फिर सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं मार्च 2024 की Love Tarot Reading. तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि मार्च 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकेंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है लेटिंग गो, और ये कार्ड कहता है release and let go, moving on, releasing the past. तो देखिए, किसी भी लेवल पे, किसी भी तरीके से, किसी चीज़ को अगर आपने बहुत टाइटली पीछे या मार्च स्टार्टिंग में पकड़ा हुआ था, आप क्लिंग कर रहे थे, आप ओवर अटैच हो रहे थे, तो कहीं उसी चीज़ को आप किसी लेवल पे लेट गो करना चाह रहे हैं या फिर you know कर रहे हैं। अब देखिए, ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए कोई पास्ट का कनेक्शन हो सकता है, Relationship हो सकता है, कुछ के लिए करंट Partner की कोई बात हो सकती है, कुछ के लिए belief system, thought process. Again जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैंने आपको कहा, लेकिन you know सबके लिए डिफर करेगा। किसी चीज़ को लेट गो आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, और शायद इसीलिए हो सकता है कि थोड़ा होपलेस, थोड़ा हेल्पलेस भी आप पीछे या मार्च स्टार्टिंग में महसूस कर रहे थे, और ये लेटिंग गो वाली एनर्जीज एक्चुअली आपको हेल्प कर रही हैं अपने आप को इन्हीं होपलेस, हेल्पलेस वाली एनर्जी से बाहर निकालने के लिए। तो नटशेल में मैं फिर से कहूँगी, जो भी चीज़ें आपको रिस्ट्रिक्ट कर रही थी, बॉदर कर रही थी, कंफ्यूज कर रही थी, परेशान कर रही थी, ब्रॉडर लेवल के लिए उनसे अपने आप को फ्री करना चाह रहे हैं, और इसके लिए या फिर अदरवाइज़ किसी चीज़ को लेट गो करने की ज़रूरत है तो वो भी आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद भी मिड मार्च के लिए वेट डाउन का कार्ड कहता है कि स्ट्रेस, टेंशन आप किसी लेवल पे महसूस कर रहे हैं, एक प्रेशर महसूस कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे ten of pentacles, reverse and family के कार्ड्स कहीं लिटरली फैमिली की बात करते हैं।
और ब्रॉडर लेवल के लिए देखें तो ट्रेडिशंस, कल्चर, सोसाइटी की भी बात करते हैं और हो सकता है कि अगेन सोसाइटी की सॉरी फैमिली की इन्वॉल्वमेंट है, इंटरफेरेंस है आपकी, आपके Partner की, जिसकी वजह से आप थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, स्ट्रेस, टेंशन या फिर प्रेशर महसूस कर रहे हैं, या फिर कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है, आप फैमिली का सपोर्ट, फैमिली की हेल्प चाह रहे हैं और उस तरीके से आपको नहीं मिल पा रहा है। और कुछ के लिए हो सकता है कि एक लॉन्ग टर्म आप अपने Partner के साथ चाह रहे हैं, स्टेबिलिटी चाह रहे हैं, नहीं मिल पा रहा है। और देखिए सबके लिए डिफरेंट रीज़न रहेगा, लेकिन यहाँ पर फैमिली का कार्ड है तो कहीं फैमिली का किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से रोल रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए पॉजिटिव रोल हो सकता है, कुछ के लिए नेगेटिव रोल हो सकता है। एंड फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि कहीं एंड मार्च में या मार्च मंथ में एक रिजेक्शन सा या तो आप अपने Partner की तरफ से महसूस कर रहे हैं या फिर आप अपने Partner को अपनी चीज़ों में उतना इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। मैं फिर से क्लियर कर देती हूँ, या तो आप Partner को उतना अपनी एक्टिविटीज़ में, अपनी चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, या फिर Partner की तरफ से आप ऐसा महसूस कर सकते हैं कि वो आपको इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, अपनी चीज़ों में इतना नहीं इंक्लूड कर रहे हैं। तो ये सिर्फ और सिर्फ आपकी एनर्जीज़ हैं। अब आपके Partner की एनर्जीज़ और मार्च मंथ की एनर्जीज़ देखेंगे। तो आपके Partner के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है टू ऑफ वॉन्ड्स, और ये बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। और हमने देखा कि मार्च स्टार्टिंग में आप बहुत ग्रेट नहीं महसूस कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए letting go and eight of swords के कार्ड्स किसी एक नेगेटिव एनर्जी में से खुद को फ्री करने की बात करते हैं, लेकिन आपके Partner की मार्च स्टार्टिंग में काफ़ी पॉजिटिव एनर्जीज हैं। वो आपको लेकर, इस Relationship को लेकर काफ़ी कॉन्फिडेंट महसूस करते हुए दिख रहे हैं और इसी कॉन्फिडेंस के साथ वो आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं। लेकिन मन ही मन देखिए फाइनेंसेस का कार्ड कहता है कि मनी, पैसा उनके माइंड में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए यहाँ पर सबके लिए डिफर करेगा, क्योंकि फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने के लिए उन्हें ऐसे लग रहा है कि भाई फाइनेंसेस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो कहीं उस एरिया में भी वो फोकस कर रहे हैं या फिर उस एरिया को वो अहमियत दे रहे हैं, इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि कहीं मनी, पैसे से रिलेटेड स्ट्रेस, टेंशन वो महसूस कर रहे हैं और किसी लेवल पे फाइनेंशियल सपोर्ट वो चाह रहे हैं। एंड जो भी हो, कहीं मिड मार्च के लिए या फिर मार्च मंथ में ही सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि एक मूवमेंट, एक शिफ्ट उनकी तरफ से आ रहा है। अब देखिए जनरल रीडिंग है तो सब लियोस के Partner के लिए ये मूवमेंट, ये शिफ्ट डिफर करेगा। यहाँ पे देखिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स के साथ व्हील ऑफ फॉर्चून का भी कार्ड है और ये दोनों ही कार्ड्स ट्रैवल की बात करते हैं।
और हो सकता है कि आपके Partner मिड मार्च के बाद से या मार्च मंथ में ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर किसी लेवल पे change of place, change of location, change of residence, कुछ चेंजेस उनकी लाइफ में आ रहे हैं। और देखिए कहीं मिड मार्च में अगेन कहूँगी एक मूवमेंट रह रही है और मैंने आपको बताया कि travel, change of place, change of location, ये सब चीज़ें रह सकती हैं कुछ लियोस के Partner के लिए। और कुछ लियोस के Partner के लिए हो सकता है कि जो भी इश्यूज मसले चल रहे हैं कहीं वो उनको, वो भी उनको let go करके इस Relationship में आगे बढ़ना चाह रहे हैं, चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पे लेकर जाना चाह रहे हैं और एक ट्रांजिशन वाले फेज़ में वो रहते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे होता है ना पुरानी चीज़ को छोड़ा लेकिन नए तरीके से चीज़ों को शुरू करने की वो कोशिश कर रहे हैं, उस डायरेक्शन में जा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि एक डिस्टेंस उनकी तरफ से इस Relationship में आ रहा है, वो कहीं you know इस Relationship से ही आगे बढ़ रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। सरफेस लेवल पे जो भी मूवमेंट उनकी तरफ से हो रहा है, मैंने आपको बहुत सारे सिनेरियोज दिए हैं, आपका Relationship है तो आप बेहतर समझ पाएंगे कि कौन सा सिनेरियो आपके लिए फिट होता है। तो जो भी you know movement या शिफ्ट उनके लिए रह रहा है, मन ही मन काफ़ी परेशान होते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ड्रामा एंड केओस का कार्ड जेलेसी की बात करता है, रिटेलिएशन, एनवी की बात करता है। और यहाँ पे देखिए तीन नेगेटिव इमोशंस लिखी हुई हैं, ड्रामा एंड केओस, कहीं केओटिक सिचुएशन, कंफ्यूजन और कहीं एक इसी के साथ रेस्टलेस एंक्शियस एनर्जीज भी आ जाती हैं। तो यही सब आपके Partner मन ही मन महसूस कर रहे हैं। और ये कार्ड भी अगर आप देख पा रहे हैं तो कहीं ब्लैक सा डार्क सा कार्ड है। तो दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें, एक मूवमेंट, एक शिफ्ट आ रहा है जिसकी वजह से या फिर अदरवाइज मन ही मन वो थोड़ा परेशान हो रहे हैं, केओस, कंफ्यूजन महसूस कर रहे हैं। एंड देखिए व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड बहुत ही स्पीड से चीज़ों के आगे बढ़ने की बात करता है। दूसरी चीज़ व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड चीज़ों के अप एंड डाउन होने की बात करता है और चेंज की बात करता है। और ये तीनों ही चीज़ें आपके Partner की तरफ से या इन तीनों में से कोई चीज़ आपके Partner की तरफ से एंड मार्च में या मार्च मंथ में रह सकती है। डीपर लेवल के लिए वेदर द स्टॉर्म का card work through the challenges की बात करता है। तो देखिए जितना भी अप एंड डाउन उनकी एनर्जीज में हो, कहीं एंड मार्च में उनके मन ही मन की एनर्जीज अगर हम देखें तो उनको ऐसे लग रहा है ये जो चैलेंजेस आ रहे हैं कोई बात नहीं, इन सब चैलेंजेस को झेल लेंगे, इन सब मुसीबतों को, तूफानों को झेल लेंगे और चीज़ों को ठीक करेंगे। तो कहीं you know, अ, वो रेडी रहते हुए दिख रहे हैं या फिर वो जो भी इश्यूज़ हैं, चैलेंजेस हैं, उनको फेस करने की हिम्मत रख रहे हैं या फिर रखना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं लियोस की मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मार्च मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है थर्ड पार्टी। अब मैंने बहुत बारी वीडियोस में कहा है कि थर्ड पार्टी डजेंट मीन कि रोमांटिक ट्रायंगल है, आप Partner के अलावा किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं या Partner आपके अलावा किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। थर्ड पार्टी मीन्स आप दोनों के बीच में कोई तीसरी चीज़, उनका प्रोफेशन आपका प्रोफेशन भी हो सकता है, उनका कोई फैमिली मेम्बर आपका कोई फैमिली मेम्बर भी हो सकता है, उनका कोई loved one you know colleague या फ्रेंड या आपका कोई लव्ड वन कुलीग या फ्रेंड भी हो सकता है। तो अगेन मैं कहूँगी कोई भी हो सकता है third person, third energy, third चीज़ जिसकी वजह से ये Relationship इफेक्ट हो रहा है। यहाँ पे देखिए इनफिडिलिटी इंटरफेरेंस लिखा हुआ है, तो देखिए इनफिडिलिटी तो एक हो ही गया कि रोमांटिक ट्रायंगल, लेकिन सबके लिए ये नहीं होगा, कुछ के लिए सिंपली किसी थर्ड पर्सन या फिर थर्ड एनर्जी की वजह से इंटरफेरेंस आप दोनों के बीच में रह सकती है। और ये कहीं मार्च स्टार्टिंग में आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है, कुछ के लिए मार्च मंथ भी हो सकता है। तो मैंने बहुत क्लियरली बताया कि बहुत सारी एक थर्ड पार्टी की एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन और ये डिफ़र करेगा सब लियोज और उनके Partner के लिए, लेकिन थर्ड पार्टी के ऊपर क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कोई फीमेल की तरफ से एक इंटरफेयरिंग वाली एनर्जीज हैं। अब ये फीमेल कोई भी हो सकती हैं, कोई मेल भी हो सकते हैं जिनकी फेमिनिन एनर्जीज हैं। और अगर मैं क्वीन ऑफ सोर्ड्स के हिसाब से कैरेक्टरिस्टिक्स बताऊं फीमेल के, तो लॉजिकल हैं और माइंड से बहुत चलती हैं, इनफैक्ट माइंड गेम्स भी खेलती हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि फीमेल और लेडी जो Single हैं या डाइवोर्सी हैं या बहुत स्ट्रिक्ट हैं, बहुत असूलवादी हैं, बहुत रूल्स को फॉलो करने वाली हैं, बहुत डिसिप्लिन्ड हैं, परफेक्शनिस्ट हैं, तो इस तरीके की किसी फेमिनिन एनर्जीज वाले इंसान की तरफ से एक इंटरफेयरिंग एनर्जीज रह सकती हैं जिसकी वजह से आप लोगों का Relationship इफेक्ट हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर मैंने हमेशा कहा है कि टैरो को आप गाइडेंस की तरह लें, तो अगर आपको भी लगता है कि ऐसा ही हो रहा है तो कैसे इस थर्ड पर्सन की you know interference को रोक के आप लोग एक दूसरे से एक क्लियर कट कम्युनिकेशन करके चीज़ों को बेटर कर सकते हैं, इस पे ज़रूर फोकस करें। क्योंकि अगर ऐसा नहीं किया तो यहाँ पे एंग्जाइटी का कार्ड कहता है कि मिड मार्च में एक फियर, एक अनसर्टेनिटी, एक स्ट्रेस आप दोनों के बीच में रह सकता है, जिसकी वजह से रेस्टलेस एंग्शियस एनर्जीज रह सकती हैं। और सरफेस लेवल के लिए सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड कहता है या तो देखिए जो भी आप दोनों के बीच में हो रहा है या इस Relationship में हो रहा है, जैसे कि अभी हमने देखा थर्ड पर्सन की इंटरफेरेंस है या थर्ड एनर्जीज की एक इंटरफेरेंस है, एंग्जाइटी हो रही है, रेस्टलेसनेस महसूस कर रहे हैं, और आपके और आपके Partner की भी एनर्जीज बहुत ग्रेट नहीं है, बट फिर भी मिड मार्च में एक बहुत लविंग केयरिंग एनर्जीज रह रही हैं और इसके लिए सब लियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन पास्ट में जो भी आप लोगों ने एक बॉन्ड शेयर किया उसको याद कर रहे हैं, उसके बेसिस पे आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि नहीं दूसरे से एक दूसरे से कनेक्ट करना चाहिए। तो बहुत एक प्योर, बहुत एक फिर से मैं कहूँगी प्यार मोहब्बत रहता हुआ दिख रहा है। कुछ चीज़ें प्यार मोहब्बत के ही उससे आप लोग एक्सचेंज करते हुए दिख रहे हैं और कुछ लियोज या फिर उनके Partner के लिए हो सकता है कि पास्ट का कोई इंसान, पास्ट का कोई पर्सन है जिसकी इन्वॉल्वमेंट है, जिसके you know एक फोकस है और कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट के ऊपर आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, पास्ट की बातों पे ज़्यादा आप अटेंशन दे रहे हैं, पास्ट के किसी कनेक्शन, पास्ट के किसी Relationship पे आप फोकस कर रहे हैं, या आपके Partner की भी ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं। फिर से क्लियर कर देती हूँ, या तो पास्ट से कोई चीज़ आपके Relationship में करंट आ रही है, या फिर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक पास्ट की किसी चीज़ पे फोकस कर रहे हैं, या फिर आप दोनों के बीच में बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज रह सकती हैं। अब जो भी आपके Relationship में हो रहा है आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या हो सकता है, क्योंकि उसी हिसाब से you know चीज़ें मूव करेंगी। यानी कि अगर बिल्कुल ही प्रॉब्लम्स हो रही हैं, इश्यूज चल रहे हैं, मसले चल रहे हैं, तो जाहिर सी बात है एकदम से तो स्विच ऑन ऑफ होगा नहीं और लविंग केयरिंग एनर्जीज हो जाएंगी। तो हो सकता है पास्ट के किसी इंसान पे आप या आपके Partner फोकस कर रहे हैं या कोई आ रहा है, और अगर अभी भी एक अच्छा Relationship है तो इसके होने के ज़्यादा चांसेस हैं। जो भी हो, कहीं एंड मार्च के लिए यहाँ पे ऑपोजिट्स अट्रैक्ट का कार्ड कहता है you both, you are both very different. तो आप दोनों एकदम से एक दूसरे से डिफरेंट हैं और कहीं बोलते हैं ना ऑपोजिट अट्रैक्ट करते हैं, और इसीलिए बहुत ज़बरदस्त मन ही मन एक अट्रैक्शन है। तो देखिए जो भी रह रहा है मिड मार्च तक, कहीं by the end of March चीज़ें किसी लेवल पे सॉल्व होती हुई या रिजॉल्व होती हुई दिख रही हैं और कहीं बहुत ज़बरदस्त एक अट्रैक्शन मन ही मन आप दोनों एक दूसरे के लिए महसूस कर रहे हैं। आप पता नहीं कितना आप लोग एक दूसरे को जाहिर करते हैं, बट मन ही मन ये अट्रैक्शन म्यूचुअल दोनों की ही तरफ से रहती हुई दिख रही है। सरफेस लेवल के लिए टेम्परेंस का कार्ड एक बैलेंस मेंटेन करने की बात करता है, कहीं बहुत ही सब्र के साथ चीज़ों को डील करने की बात करता है और कहीं you know चीज़ों को रिजॉल्व करने की, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को ट्राई करके चीज़ों को बेटर करने की बात करता है और कुछ ऐसा ही मार्च एंड में इस Relationship में हो रहा है। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए मार्च 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।